Bihar में पुलों के टूटने का सिलसिला, पुलों के गिरने का सिलसिला थम नहीं रहा है। इसको लेकर के पक्ष और विपक्ष में बयानबाजियां भी चल रही हैं कि इसके दोषी कौन हैं। पक्ष विपक्ष के ऊपर आरोप लगा रहा है तो वहीं विपक्ष पक्ष के ऊपर आरोप लगा रहा है। इसी बीच गंडक और कोसी नदी में अब उफान आ चुकी है। उत्तर बिहार में बाढ़ की अब चिंता भी बढ़ चुकी है और उसको लेकर के प्रशासन जो है पूरी तरह से अलर्ट मोड में है। आपको बता दें कि उत्तर बिहार में बाढ़ की चिंता लगातार बढ़ रही है। गंडक और कोसी नदी के उफनाने से प्रशासन अलर्ट मोड पर है। बूढ़ी गंडक, घाघरा, पुनपुन के जल स्तर में भी वृद्धि का क्रम जारी है। वहीं गंगा नदी का भी पानी धीरे धीरे बढ़ रहा है, लेकिन अभी चिंता का कोई कारण नहीं है। पूर्णिया के धनगरा घाट में महानंदा फिलहाल खतरे के निशान पैंतीस दशमलव छः पाँच मीटर से ऊपर पैंतीस दशमलव दो जीरो मीटर पर बह रही है। आपको बता दें कि जून तो प्रतीक्षा में गुजरा, लेकिन जुलाई में बादल ऐसे बरस रहे हैं कि नदियां तक उफान आई है। Bihar के उत्तरी परिक्षेत्र के लिए अभी बाढ़ की आशंका वाली स्थिति है। गंगा तो अभी धैर्य धारण किए हुए है, लेकिन कोसी और गंडक कई जगहों पर अपने पाटों को तोड़ आगे बहने बढ़ने के लिए मचल उठी है। बहरहाल डुमरिया घाट में गंडक और बलतरा में कोसी खतरे के निशान से ऊपर बह रही है। बूढ़ी गंडक, घाघरा और पुनपुन के जल स्तर में भी वृद्धि का क्रम जारी है। पानी तो गंगा का भी बढ़ रहा है, लेकिन इसके कारण अभी बाढ़ आने की आशंका नहीं है और ये थोड़ी राहत भरी खबर है। आपको बता दें कि वाल्मीकि नगर बराज से छोड़े गए एक दशमलव चौबीस लाख घन मीटर पानी के कारण गंडक के प्रवाह क्षेत्र में जल संसाधन विभाग के अधिकारियों व इंजीनियरों को हाई अलर्ट पर रखा गया है। उन्हें तटबंधों की अनवरत निगरानी करने की जिम्मेवारी सौंप दी गई है। तो वहीं निचले इलाकों के निवासियों के लिए बाढ़ और मिट्टी के कटाव का खतरा काफ़ी बढ़ गया है। उन्हें सतर्क रहने, स्थानीय अधिकारियों के निर्देशों का पालन करने और संभावित निकासी के लिए तैयार रहने का निर्देश दिया गया है। गोपालगंज की बात की जाए तो गोपालगंज के डुमरिया घाट में खतरे का स्तर बासठ दशमलव दो दो मीटर है। गंडक उससे 300 सेंटीमीटर ऊपर पहुंच गई है और उसके जल स्तर में वृद्धि का क्रम अनवरत जारी है। हालांकि राहत भरी खबर यह है कि कोसी के जल स्तर में कमी आ रही है। खगड़िया के गोगरी प्रखंड अंतर्गत बलतारा में कोसी के जल स्तर धीरे धीरे कम हो रही है, लेकिन यह अब भी लाल निशान से ऊपर है। वहां खतरे का निशान तैंतीस दशमलव आठ पाँच मीटर है, जबकि कोसी का जलस्तर अभी चौंतीस दशमलव एक आठ मीटर तक पहुंच चुका है। मुजफ्फरपुर जिला के बेनीबाद में बागमती का जलस्तर अभी उनचास दशमलव चार एक मीटर है। यह खतरे के स्तर अड़तालीस दशमलव छः आठ मीटर से काफ़ी ऊपर बह रही है। सीतामढ़ी जिले के सुंदरपुर में अधवारा नदी भी खतरे के निशान बासठ दशमलव एक जीरो मीटर से ऊपर इकसठ दशमलव सात जीरो मीटर पर बह रही है। तो ये था मौसम का हालात, जो कि आपने देखा कि किस तरह से गंडक नदी में उफान आ चुका है। इस खबर में बस इतना ही। आगे पल पल के खबरों से अद्यतन रहने के लिए देखते रहिए Thebihartop.